एवरीवन, आज के वीडियो में हम लोग Hydrocarbon कवर कर रहे हैं 2021 का दो शिफ्ट के क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं इसमें, ठीक, फरवरी एंड March shift को। तो let's start one by one. तो फर्स्ट है which of the following is Lindlar's catalyst. देखो लिंडलर कैटलिस्ट होता क्या है, हाइड्रोजन के साथ पीडी और पीटी और निकल अगर आप लोगे तो ये स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजनेटिंग एजेंट होता है, यानी एल्काइन को एल्कीन बनाएगा, फिर एल्कीन को एल्केन बना देगा, सीधे एल्केन पे ही जाके स्टॉप होगा। ओके, तो इस केस में ये स्ट्रॉन्ग होता है, और स्ट्रॉन्ग के केस में क्या होगा, कोई भी अगर आप ट्रिपल बॉन्ड वाला स्पीशीज लोगे तो सीधे एल्केन में जाके रुकेगा। C triple bond C H है, और इनमें से कुछ भी ले लो, किसी एक को ले लो आप, पी डी ले लो, तो स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजनेटिंग एजेंट है, दो बार हाइड्रोजनेशन करेगा और इसको सीधे एल्केन में पहुंचा देगा। अब हमें इसे माइल्ड करना है, तो माइल्ड करने के लिए हम कैटलिस्ट की पॉइजनिंग कर रहे हैं। ओके, पॉइजनिंग का मतलब डीएक्टिवेट कर देना पार्शियली। तो H two P D B S O four quinoline, इसके साथ हम इसे, इसकी पॉइजनिंग, ये जो है ये पॉइजनिंग एजेंट है, पार्शियली इसको डीएक्टिवेट कर देगा। तो अब ये जब केस आएगा तो ये माइल्ड हाइड्रोजनेटिंग एजेंट हो जाएगा, और ये जो रिएजेंट है दो जगह पे यूज़ होता है, एक एल्काइन को एल्कीन तक रोकने में, क्योंकि माइल्ड हो चुका है तो उतना खतरनाक नहीं है, तो H two P D B S O four quinoline वगैरह आप लोगे तो ये आपको एल्काइन, इसमें भी मैं थोड़ा सा और ब्रेकअप कर दूं, सिस फॉर्म देगा, ये ऐसे लोगे तो ये सिस एल्कीन देगा आपको, H double bond C H and R, cis ही बनेगा, सेम साइड से दोनों एच अटैच होगा। तो एक तो ये है कि इसमें आप एल्काइन से एल्कीन बना सकते हो। दूसरा रोजेनमंड रिडक्शन, रोजेनमंड रिडक्शन में आप किसी भी एसिड हैलाइड को लेते हो और इसको आप ट्रीट कर दोगे सेम रिएजेंट से, S two mild hydrogenating agent है, B S O four quinoline वगैरह से, तो जैसे ही पी डी के बाद कुछ भी लिखा हुआ दिख जाए तो समझो कि वो डीएक्टिवेट हो चुका है। ओके, अब ये कन्वर्ट हो जाएगा R C double bond O H aldehyde तक। अगर आप ये बी एस ओ फोर वगैरह पी डी के साथ नहीं लोगे तो फिर इसका भी रिडक्शन होकर ये Alcohol दे देगा Aldehyde. तो Aldehyde तक रोकना है तो आपको इसको माइल्ड बनाना होगा, और माइल्ड बनाने के लिए हम पॉइजनिंग करते हैं। तो यही इसका एप्लीकेशन है ORGANIC CHEMISTRY में। कभी भी ये रिएजेंट मिले लिंडलर्स कैटलिस्ट, तो आपके दिमाग में दो ही रिएक्शन आना चाहिए, एक एल्काइन से एल्कीन बनाना या एसिड हैलाइड से Aldehyde बनाना। इसमें एक और केस आता है H two P D C. Okay, P D C जब आप ये ले लोगे, ये एक्टिवेटेड चारकोल, जब आप इसको ले लोगे तो ये एक्सक्लूसिवली एल्कीन और एल्काइन का रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ओनली रिड्यूसेस एल्कीन और एल्काइन, बाकी किसी को ये रिड्यूस नहीं करेगा। तो इतनी कहानी है, तो इसमें एक ही ऑप्शन जो इससे मैच कर रहा है। ये बाकी को भी मैं बता देता हूँ। ये होता है लुकाज, अल्कोहल का टेस्ट आता है, तो this is Lucas reagent. Cold K M N O four Baeyer's reagent, Baeyer's reagent. Sodium liquid ammonia, ये बर्च रिडक्शन में यूज़ होता है, इसी, इसी तरीके का केस है। यानी अगर आप इसको इससे ट्रीट कर दोगे N A and liquid N H three से, तो ये आपको ट्रांस देगा, बस यही फ़र्क आएगा। बनना तो इससे भी एल्कीन है लेकिन ये ट्रांस देगा। तो इसमें मैंने मॉडिफाई करके ये बता दिया कि इस केस में एल्कीन बनेगा ट्रांस वाला, ये ट्रांस बनेगा, और अगर आप इसको लोगे तो ये सिस देगा और ये ट्रांस, थोड़ा जगह कम है। तो ये बर्च रिडक्शन यूज़ होता है एल्काइन को ट्रांस एल्कीन में कन्वर्ट करने के लिए। Now heading for the next question, इससे ये हमें फॉर्म करना है। तो देखो इसका कॉन्सेप्ट सिंपल सा है, पहले मैं कॉन्सेप्ट को हाईलाइट करता हूँ। अगर इस पे आपको इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे सी एल लगाना है, इसका मतलब आपको फ्री रेडिकल से जाना होगा, क्योंकि अगर आपने इस पे फ्री रेडिकल बना लिया तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज होगा। से, सेम चीज़ यहाँ पे भी, यहाँ पे भी फ्री रेडिकल आएगा तो रेजोनेंस स्टेबलाइज होगा। यानी फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से जाए और वहाँ पे फ्री रेडिकल बनाए तो दूसरा सी एल फ्री रेडिकल इस पर अटैक कर सकता है। यही हमारा कॉन्सेप्ट है। तो लेट्स स्टार्ट इस चीज़ को ध्यान में रख के इस कन्वर्जन के लिए। अगर एच सी एल और A L C L three हम ले रहे हैं तो ये तो कुछ भी नहीं करेगा, ये कोई रिएजेंट ही नहीं होता है। A L C L three अगर कुछ दिमाग भी लगाएं क्या कर सकता है, तो ये लुईस एसिड है, ये इसके लोन पेयर पर अटैक करके इसको बाहर कर लेगा। तो इसे क्या कर लेंगे हम, A L C L four negative बन गया, एच प्लस कुछ नहीं कर पाएगा, तो ये तो ऐसे ही रूल्ड आउट। ये लुकाज है, अभी जो मैंने डिस्कस किया था लुकाज रिएजेंट, ये एक्सक्लूसिवली अल्कोहल का है, ये अल्कोहल के टेस्ट में आता है। 3 डिग्री अल्कोहल इमीडिएट टर्बिडिटी देगा, 2 डिग्री अल्कोहल 5 से 10 मिनट लगाता है, एंड 1 डिग्री अल्कोहल तो देगा ही नहीं रूम टेम्परेचर पे कोई टेस्ट। तो ये अल्कोहल का टेस्ट है, किसी काम का नहीं। यहाँ पे आते हैं C L two and U V light, yes this will work, क्योंकि यूवी लाइट यानी सनलाइट में जब आप सी एल टू लेते हो तो सी एल टू लेने पे क्या करता है सनलाइट, जो सी एल और सी एल के बीच का बॉन्ड है, ओके, इसको ब्रेक करके सी एल फ्री रेडिकल बना देगा, और यही C radical, C L free radical further free radical mechanism को इनिशिएट कर देगा। तो yes this will work. C L two in dark कुछ नहीं कर पाएगा, फ्री रेडिकल तो बनेगा ही नहीं बिकॉज डार्क सनलाइट गायब कर दिया है। ऊपर से आपने ले लिया A L C L three, तो ये फ्री रेडिकल तो दूर की चीज़ है, ये बना देगा इलेक्ट्रोफाइल, वही ऊपर वाला तरीका सी एल पे अटैक करके इसको बाहर निकालेगा, तो इस बार सी एल प्लस बन जाएगा and A L C L four negative, और ये उसके बगल वाले पोजीशन पे ना अटैक करके ये सीधा डबल बॉन्ड पे अटैक कर देगा, क्योंकि हमें पता है इलेक्ट्रोफाइल डबल बॉन्ड पे अटैक करता है, तो ये डबल बॉन्ड पे अटैक कर देगा, जबकि हमें डबल बॉन्ड को प्रोटेक्ट करना है, इसीलिए इलेक्ट्रोफाइल का तो केस ही नहीं होना चाहिए, तो ये भी वर्क नहीं करेगा। तो ये हम इस ढंग से हमने इस क्वेश्चन को, को सोचा है। हेडिंग फॉर द नेक्स्ट, कह रहा है an unsaturated hydrocarbon X on ozonolysis gives A compound A when warmed with ammoniacal silver nitrate forms bright silver mirror. Okay, ये टॉलेंस टेस्ट, ये टॉलेंस रिएजेंट हुआ। मैं एक बार टॉलेंस रिएजेंट को बता देता हूँ। अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट यानी A G N O three के साथ आप ammoniacal solution, ammoniacal solution N H four O H को कहते हैं। इसको ऐसे लिख सकता है या ये दोनों मिलके कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, इसको ऐसे भी दे सकता है एग्जामिनर्स होल टू पॉजिटिव, तो ये भी टॉलेंस को ही लिखने का दूसरा तरीका है। तो ये किसके साथ टेस्ट देता है टॉलेंस रिएजेंट, तो ये हमें जानना है। तो जो टॉलेंस रिएजेंट है तीन के साथ टेस्ट देता है। पहला टर्मिनल एल्काइन, ऑल्दो इसमें सिल्वर मिरर टेस्ट नहीं आएगा लेकिन इसमें टेस्ट देता है ये। ओके, तो अमोनिकल A G N O three आप ले लो, A G N H three whole two positive, ऐसे मैंने लिख दिया टॉलेंस को, तो ये बना देगा टर्मिनल एल्काइन के एच को हटा के यहाँ पे ए जी लगा देगा और ये वाइट होता है, वाइट पीपीटी। तो टर्मिनल एल्काइन को के साथ ये टेस्ट देगा। दूसरा एल्डिहाइड के साथ टेस्ट देगा, aldehyde R C double bond O H इसके साथ देगा। और एल्डिहाइड के अलावा अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन के साथ भी ये टेस्ट देगा। ये रहा keto group, C double bond O ketone है, बीच में है दो कार्बन के, इसलिए कीटोन है। उसके अल्फा पोजीशन पे ये कीटो ग्रुप हुआ ये, और इसके रिस्पेक्ट में जो फर्स्ट कार्बन होगा वो अल्फा होगा, तो अल्फा पे OH होना चाहिए, तो इसीलिए इसको कहते हैं अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन। तो जो अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन है उसके साथ भी ये टेस्ट देगा। तो आप इन दोनों में से किसी के साथ इसको ट्रीट कर दो, A G N H three whole two positive, ये आपको सिल्वर मिरर दे देगा, इनको ऑक्सीडाइज करके सिल्वर मिरर दे देगा। आर सी ओ नेगेटिव बनाएगा ऑक्सीडाइज होने के बाद ये, और इसके साथ जो अटैच होगा वो एन एच फोर प्लस और साथ में बन जाएगा ए जी। तो सिल्वर रिड्यूस हुआ, एल्डिहाइड या अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन ऑक्सीडाइज हुआ। ओके, इसके अलावा Carboxylic acid में formic acid will give this test, क्योंकि फॉर्मिक एसिड में एल्डिहाइड ग्रुप होता है। ये देखो ये फॉर्मिक एसिड है, इसमें सी ओ एच ग्रुप भी है और इस ढंग से आप देखोगे तो इसमें सी एच ओ ग्रुप भी है, इसीलिए एल्डिहाइड का टेस्ट टॉलेंस वाला ये दे देगा। तो A G N H three whole two positive Tollens test आप करा दो तो ये ऑक्सीडाइज होके सी ओ टू देगा, it will give you C O two और साथ में ए जी दे देगा। तो इतने केसेस हैं टॉलेंस के जो टॉलेंस टेस्ट देते हैं, तो इन्हीं में से कोई एक फॉर्म होना चाहिए, और सिल्वर मिरर कह रहा है तो ये भी नहीं, यानी इन तीनों में से कोई एक फॉर्म होना चाहिए। सेकेंड और थर्ड के जो सेकेंड में दो केसेस हैं और थर्ड वाला केस वही फॉर्म होना चाहिए।
तो शुरू करते हैं पहले वाले में। अगर आप इसकी ओजोनोलिसिस कराओगे तो कुछ भी करा लो, ये आपको कीटोन देगा सी एच थ्री, क्योंकि हम करते क्या है ओजोनोलिसिस में, डबल बॉन्ड को काट के ऑक्सीजन ऑक्सीजन लगा देते हैं। तो वही मैंने किया, डबल बॉन्ड को काट के ऑक्सीजन लगाए तो दोनों साइड से यही मिलेगा, तो इसके दो मोल। तो ये तो मतलब ही नहीं बनता है कि देगा ना, ये कीटोन है तो कीटोन में सिर्फ एक ही केस देता है, अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन, तो इसके अल्फा पे कोई ओ एच नहीं लगा है, इसीलिए ये ऑप्शन रूल्ड आउट। यहाँ पे भी आप कर लो, ये कीटोन देगा, कौन कौन सा भाई, काटने के बाद इधर और इधर आप ऑक्सीजन लगाओगे तो एक साइड से आपको डबल बॉन्ड पे ये ऑक्सीजन लगा हुआ मिलेगा, दूसरी साइड से आपको ये मिलेगा डबल बॉन्ड हो। तो अगेन कीटोन है, कोई स्पेशल कीटोन इस टाइप की कैटेगरी में नहीं है, इस वाले की हम बात कर रहे हैं, ओके, जो अल्फ़ा वाला है उसकी बात कर रहे हैं, तो ये वाला है नहीं, तो इसीलिए ये भी रूल्ड आउट हो गया। नाउ यहाँ पे आते हैं, ये ट्रिपल बॉन्ड है तो ट्रिपल बॉन्ड में भी इसको आप कट करो, कट करने के बाद ट्रिपल बॉन्ड में जब ओजोनोलिसिस करते हैं तो जो कार्बन है Carboxylic acid में कन्वर्ट होता है, तो ये वाला एक कार्बन का Carboxylic acid बनेगा, यानी इसकी जब ओजोनोलिसिस करेंगे हम तो ये एच सी ओ ओ एच देगा, यानी ये तो आ गया फॉर्मिक एसिड, ये टेस्ट देता है सिल्वर मिरर टेस्ट। तो एक फॉर्मिक एसिड आया और जो दूसरा वाला आएगा वो आएगा C S three C H two C O O H, okay. तो ये वाला पार्ट दे देगा, इसीलिए ये हो सकता है। अभी हम अगले वाले को वेरीफाई करते हैं, ये तो रूल्ड आउट, क्योंकि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सेम ही बनाएंगे, इसके दोनों पार्ट, जैसे इसमें हुआ था ये पार्ट और ये पार्ट सेम बना रहे थे, वैसे ये दोनों भी सेम बनाएंगे, तो इसमें हो जाना है C S three C O H, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड सी ओ एच देता है, इसी के दो मोल, ठीक है, ये Carboxylic acid नहीं देगा, तो इसीलिए third option is correct in this case. Now heading for the next, अगला है ये कंपाउंड है, इसको एच बी आर से हम ट्रीट कर रहे हैं और सी सी एल फोर सॉल्वेंट लिया है। अब देखो एच बी आर सिर्फ एच टू ओ टू अगर होगा तो एंटी मार्कोनिकॉव होगा, यानी ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से जाता है। अगर एच बी आर के साथ आप ले लोगे एच टू ओ टू तब, तो यहाँ तो एच टू ओ टू का केस ही नहीं है, एच टू ओ टू ये वाला केस नहीं है, तो इसीलिए एच बी आर अब कोई भी केस हो, चाहे पानी हो कोई सॉल्वेंट हो, तो जाना इसको है कार्बोकेटाइन से, कार्बोकेटाइन मैकेनिज्म से, इसीलिए कार्बोकेटाइन मैकेनिज्म से ही हमें प्रोसीड करना होगा, डायरेक्ट नहीं लगा सकते हैं इसमें, क्योंकि कभी भी कार्बोकेटाइन होता है तो there are chances of rearrangement, तो यहाँ रीअरेंजमेंट हो जाएगा। तो लेट्स स्टार्ट, क्या होना है इस केस में, ये डबल बॉन्ड सी एच टू है और यहाँ पे है सी एच थ्री। सबसे पहला डबल बॉन्ड पे एच प्लस का अटैक, एच बी आर एक एसिड है, उसके एच प्लस का अटैक होगा। जैसे ही इसका अटैक होगा, ये सी एच थ्री और यहाँ पे आ गया प्लस और यहाँ पे आ गया सी एच थ्री।
ओके, नाउ अब इसके बाद मिथाइल शिफ्ट होगी, क्योंकि ये 2 डिग्री का कार्बोकैटायन है, इस पोजीशन पे आएगा तो 3 डिग्री हो जाएगा, तो इसीलिए यहाँ से ये जो मिथाइल है जंप करेगा रीअरेंजमेंट में, तो इस मिथाइल को आप इधर जंप करा दो। तो जैसे ही मिथाइल ग्रुप वहाँ से डिटैच होके उधर जंप किया तो यहाँ पे तो एक सी एच थ्री पहले से था, एक और सी एच थ्री लग गया और पॉजिटिव इस पोजीशन पे आ चुका है। अब ये स्टेबल कार्बोकैटायन बन गया और इसी के ऊपर बी आर माइनस जाके अटैच, अटैच हो जाएगा। तो इसीलिए फाइनली इस फॉर्मेट का आना चाहिए और इस फॉर्मेट का ये ऑप्शन दिया हुआ है थर्ड, ये वाला, ये वाला ऑप्शन नहीं, ये फोर्थ है, सॉरी, ये होना ये ऑप्शन है, ओके, ये वाला ऑप्शन होना है, तो ये फोर्थ है बेसिकली, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ, तो इसमें फोर्थ हम मार्क कर देंगे। ओके, दोनों का फॉर्मेट मैच हो रहा है, इस पर ये चेन लगी हुई है, कार्बन पे दो सी एच थ्री और साथ में बी आर लग गया। हेडिंग फॉर द नेक्स्ट, कह रहा है statement 1, two methyl butane, two methyl butane को ड्रॉ करते हैं हम। ये रहा C H three C C H three, यहाँ पे H C H two C H three, ये रहा two methyl butane. On oxidation with K M N O four gives two methyl butane two ol, एकदम करेक्ट स्टेटमेंट है। K M N O four three degree hydrogen को Alcohol में कन्वर्ट कर देता है, कोई भी 3 डिग्री हाइड्रोजन हो तो, जैसे ये हाइड्रोजन है ये 3 डिग्री है, क्योंकि ये जिस कार्बन से पे अटैच्ड है वो 3 और कार्बन से अटैच्ड है, इससे हमें डिग्री पता चलती है। तो ये कार्बन है 3 डिग्री वाला, इसी से अटैच्ड हाइड्रोजन है, तो के एम एन ओ फोर इस हाइड्रोजन को ओ एच में कन्वर्ट कर देगा अगर आप इसको ट्रीट करोगे तो, यानी इसको हम के एम एन ओ फोर से ट्रीट कर दे तो इसमें सिर्फ यही 3 डिग्री है, तो इसीलिए सिर्फ वही ओ एच में जाएगा और 3 डिग्री के अलावा और किसी को ये कन्वर्ट नहीं करता है। सिर्फ 3 डिग्री वाला जो एल्केन होगा उसका हाइड्रोजन ओ एच में कन्वर्ट होगा, ये के एम एन ओ फोर की प्रॉपर्टी होती है। ओनली 3 डिग्री वाले हाइड्रोजन को ही ये ऑक्सीडाइज करेगा। तो ये तो स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। अब कह रहा है जो नॉर्मल एल्केन है can easily oxidise by to the corresponding alcohol with K M N O four, ये गलत हो गया, नॉर्मल नहीं होना चाहिए, क्योंकि नॉर्मल अगर आप कोई भी एल्केन लोगे नॉर्मल एल्केन तो उसमें आपको 3 डिग्री वाला मिलेगा ही नहीं, चेक कर लो। तो 3 डिग्री वा-, वाला अगर नहीं है तो के एम एन ओ फोर तो सिर्फ 3 डिग्री हाइड्रोजन को ही ऑक्सीडाइज करेगा, जो हाइड्रोजन 3 डिग्री कार्बन से अटैच है। मैं 3 डिग्री अगर हाइड्रोजन कह रहा हूँ उसका मतलब है जो 3 डिग्री कार्बन से अटैच्ड हाइड्रोजन है सिर्फ उसी को ऑक्सीडाइज करेगा। तो अगर कोई भी आप नॉर्मल कितनी भी बड़ी चेन ले लो उसमें 3 डिग्री वाला हाइड्रोजन नहीं मिलेगा। तो दैट्स वाई ये स्टेटमेंट जो इजीली ऑक्सीडाइज कह रहा है नॉर्मल एल्केन को, ये गलत हो गया। तो इसके according first is correct and second is incorrect, ये ऑप्शन हो जाएगा। हेडिंग फॉर द नेक्स्ट, The number of carbon single bond carbon sigma bond in mesityl oxide is. अब देखो ये जो मेसिटाइल ऑक्साइड है ये होता क्या है। अब अगर कोई इलेवेंथ का स्टूडेंट इस वीडियो को वॉच करेगा तो इसे ये समझ में नहीं आएगा, क्योंकि ट्वेल्थ में एल्डिहाइड में, अ, एक केस आता है और ये उसी से बनना है, वो होता है एल्डोल कंडेंसेशन। तो यहाँ पे आप एसीटोन अगर ले लो, एसीटोन इज दिस, और इसका एल्डोल करा दो एन ओ एच से हीटिंग के साथ, यानी पानी निकालते हुए, तो जो प्रोडक्ट आएगा वही होता है मेसिटाइल ऑक्साइड। तो मैं बनाता हूँ क्या होना है, N A O H alpha hydrogen को हटा लेगा, यहाँ से हटाया इसने अल्फा हाइड्रोजन, जिसने भी एल्डोल किया होगा उसे ये मैकेनिज्म बहुत अच्छे से समझ में आएगा। जो इलेवेंथ में अगर हैं तो इलेवेंथ में है ही नहीं, ये तो ट्वेल्थ है, मिक्स हो गया थोड़ा सा। अब ये इसके ऊपर अटैक कराएंगे और ये ओपन हो जाएगा। तो ऐसा होते ही जो बनेगा C H three C O H C H three and this is C H two. तो सी एच टू का एक एच ऊपर करके लिखता हूँ क्योंकि वाटर निकालना है, हीटिंग का केस दिया हुआ है। और उसके बाद ये वाटर निकलेगा और इस वाटर के निकलने के बाद जो प्रोडक्ट आएगा वही मेसिटाइल ऑक्साइड है। तो इसको मैं ऊपर की तरफ बना रहा हूँ, तो it is now C H three C C H three double bond C H C double bond O C H three, यही है मेसिटाइल ऑक्साइड। अब पूछा है कि इसमें कितने सिग्मा बॉन्ड हैं, तो यहाँ से आप काउंटिंग शुरू करो, तीन हाइड्रोजन वाले और ये फोर फाइव, तीन हाइड्रोजन वाले five three eight one nine, hydrogen के साथ टेन, ये वाला eleven twelve thirteen and three sixteen. तो यहाँ पे sixteen will be the answer. ये पाई बॉन्ड है क्योंकि डबल बॉन्ड में एक पाई और एक सिग्मा होगा, ट्रिपल बॉन्ड में एक सिग्मा और दो पाई होंगे क्योंकि दो एटम के बीच में एक ही सिग्मा बनेगा। सिमिलरली यहाँ पे भी डबल बॉन्ड है तो इसका मतलब एक ही सिग्मा होगा, दूसरा तो पाई होगा। और हमसे यहाँ जो पूछा है सिग्मा बॉन्ड्स पूछे हैं, तो इसीलिए टोटल काउंट करने के बाद सिग्मा बॉन्ड सिक्सटीन आएगा। तो ये होता है मेसिटाइल ऑक्साइड। तो ऐसे तो याद रखना बहुत मुश्किल होता है, तो आप इस ढंग से याद रखोगे कि it is the product of acetone, aldol product of acetone after removing water. Now heading for the next, identify A and B. Dilute K M N O four, ये है बेयर्स रिएजेंट। बेयर्स रिएजेंट करता क्या है मैं थोड़ा सा यहाँ बता देता हूँ। कोई भी आप अगर एल्कीन लोगे और उसको आप बेयर्स रिएजेंट से ट्रीट करोगे, dilute cold K M N O four ये सब लिखा हुआ रहेगा, तो ये जाके हाइड्रोक्सिलेशन करेगा, यानी डबल बॉन्ड को ब्रेक करके दो ओ एच लगाएगा और दोनों ओ एच सेम साइड से लगेंगे। दोनों ओ एच अगर ऊपर, एक ओ एच ऊपर से लगाए तो दूसरा भी ऊपर से लगेगा, अगर एक को नीचे से लगाए तो दूसरा भी नीचे से लगेगा। इसको कहते हैं सिन एडिशन। ऐसा भी हो सकता है कि किसी केस में कि एक ओ एच ऊपर से लगे और दूसरा नीचे से लग जाए, तो उस केस में हम उसको एंटी एडिशन कहते हैं। तो अभी खैर इस क्वेश्चन में इसकी ज़रूरत नहीं है, ये तो कॉन्सेप्ट बता रहा था तो मैंने बता दिया। तो यही होना है कोल्ड डाइल्यूट के एम एन ओ फोर के साथ। तो ये रहा एल्कीन और ये रहा डाइल्यूट के एम एन ओ फोर। तो जो ए है वो तो एकदम ईजिली तय हो गया है कि हमें इस डबल बॉन्ड को ब्रेक करके सेम साइड से ओ एच अटैच कर देना है।
ये हमने ओ एच अटैच कर दिया। अब उसके बाद सी आर ओ थ्री, अब आपको पता है क्रोमियम प्लस सिक्स, जो भी केस आए क्रोमियम प्लस सिक्स वाले का, जैसे K two C R two O seven, chromium यहाँ पे प्लस सिक्स है। पी सी सी पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, यही होता है, सी आर ओ थ्री होता है, साथ में पायरिडीन होता है, एन एच प्लस, ठीक है ना, एन सी एल माइनस, तो पायरिडीन में इसको हम लेते हैं, तो यही इसी को कहते हैं पी सी सी, इसमें भी प्लस सिक्स है chromium. Similarly K M N O four जिसमें एम एन प्लस सेवन में है, तो ये सारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, तो यही पहचान होती है। तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब थ्री डिग्री Alcohol का तो कोई ऑक्सीडेशन नहीं होगा, टू डिग्री Alcohol है, ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा कीटोन में। ओके, तो टू डिग्री Alcohol का ऑक्सीडेशन होगा, और ये थ्री डिग्री Alcohol है, ये थ्री डिग्री Alcohol है और ये टू डिग्री, तो टू डिग्री वाले का ऑक्सीडेशन होगा, थ्री डिग्री वाले का कोई ऑक्सीडेशन नहीं होगा। ये आ जाएगा हमारे पास प्रोडक्ट। अब ऑक्सीडेशन की कहानी बता देता हूँ। अगर आप वन डिग्री Alcohol लोगे इस टाइप का, ये रहा वन डिग्री Alcohol, और इसका अगर आप ऑक्सीडेशन करोगे तो पहले ये Aldehyde देगा, C double bond O H देगा, यहाँ से एक एच हटाना है, यहाँ से एक एच हटाना है, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड बनाना है। और उसके बाद फर्दर ये नहीं रुकने वाला है, इसका फर्दर ऑक्सीडेशन होकर ये एंड में आपको Carboxylic acid ही देगा। तो याद रखना है कि वन डिग्री अगर Alcohol से हम शुरू कर रहे हैं, ये वन डिग्री Alcohol से अगर आप शुरू करोगे तो एंड प्रोडक्ट आपको जो मिलेगा, जस्ट अ मिनट, इसको मैं Alcohol वापस करेक्ट कर दूं, तो वन डिग्री Alcohol से आपको एंड प्रोडक्ट Carboxylic acid मिलेगा। और यही अगर आप टू डिग्री Alcohol लोगे, C R and O H, ये रहा टू डिग्री Alcohol, तो टू डिग्री Alcohol में वही करना है, इस एच को और इस एच को हटा के डबल बॉन्ड देना है। तो इसके ऑक्सीडेशन से कीटोन बनेगा और कीटोन का फर्दर कोई ऑक्सीडेशन नहीं होगा। ओके, माइल्ड कंडीशंस में कोई ऑक्सीडेशन नहीं होगा इसका, और थ्री डिग्री Alcohol तो खैर ऑक्सीडाइज ही नहीं होता है। ओके, तो यही था टू डिग्री Alcohol, तो इसीलिए ketone will be the product. तो अब हम मैच करा लेते हैं कौन सा होगा, दो ओ एच लग गए और ये, हाँ ये ऑप्शन आ गया, फर्स्ट है ये सेकेंड है, तो सेकेंड वाला करेक्ट, ये वाला करेक्ट है। Now heading for the next, कह रहा है what is the major product formed by H I on reaction with this. फिर से वही कार्बोकेटाइन जो एच बी आर में मैंने बताया था, ये कार्बोकेटाइन मैकेनिज्म से प्रोसीड करेगा। तो मैं इसी से शुरू करता हूँ, एच प्लस, क्योंकि एच आई इज़ एसिड, वो एच प्लस देगा, तो सबसे पहले कार्बोकेटाइन फॉर्म होगा। और ये भी रीअरेंजमेंट का केस दे दिया है, इसमें भी मिथाइल शिफ्टिंग होगी, और ये बन गया सी एच पॉजिटिव, और ये सी एच टू से एक एच लगने के बाद सी एच थ्री। अब यहाँ से एक मिथाइल यहाँ कूद जाएगा, और जैसे ही मिथाइल का वहाँ पे जंप हुआ, now it will form C H three C C H three C H C H three C H three plus, ये आ जाएगा।
ओके, नाउ इसके बाद आई माइनस, ये इधर, now it will form C, C S three, I, C H, C S three and C S three, ये प्रोडक्ट आ जाएगा। तो हमारे पास प्रोडक्ट आ चुका है, मैच कराते हैं, ये मैच कर गया, थर्ड ऑप्शन एग्जैक्ट सेम है। तो बस यही इसका स्टेप्स हुआ and we have got the product. Now heading for the ninth, ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। ये जो कैटलिस्ट होता है ये पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में यूज़ होता है। ये करता क्या है, लॉन्गर चेन को एरोमेटिक बना देता है, क्योंकि पेट्रोल वगैरह जो होते हैं वो एरोमेटिक होते हैं, तो जो नॉर्मल हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उसको एरोमेटिक बनाता है। तो यहाँ पे बनना एरोमेटिक है इसके प्रेजेंस में, और कितने कार्बन है, one two three four five six seven, तो सेवन कार्बन का Aromatic compound आप बना दो। बेंजीन हो नहीं सकता क्योंकि इसमें सिक्स कार्बन है, तो दूसरा Aromatic compound यही है, बेंजीन के साथ एक मिथाइल लगा हुआ है, कार्बन इसमें कंजर्व हो जाएंगे, सिक्स ये और एक ये सेवेंथ, तो दैट्स वाई इसमें फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। Now heading for the next, कह रहे consider the following reaction, C H triple bond C H, red hot F E tube, eight seventy three kelvin. Okay, तो ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। पहले तो रेड हॉट एफ ई ट्यूब का यूज़ हम समझते हैं। ये एल्काइन में आता है और इसको बेंजीन में कन्वर्ट करता है। इसके थ्री मोल्स आप रेड हॉट कॉपर भी ले सकते हो या आयरन ले सकते हो, कॉपर या आयरन, रेड हॉट। अगर आप रेड हॉट लोगे कॉपर या आयरन तो इसके तीन मोल मिलके बेंजीन देंगे, बेंजीन बन गया हमारे पास। ओके, अब इसके बाद ये रिएजेंट समझना है। ये रिएजेंट क्या है, ये फिनॉल में सबसे पहले आता है, गेटरमैन के साथ इसको कराया जाता है। तो देखो इसमें होना क्या है, मैं ये पहले बता देता हूँ कौन सा ये इलेक्ट्रोफाइल बनेगा। ये कार्बन मोनोऑक्साइड का स्ट्रक्चर है, this is the carbon monoxide. इसके ऊपर माइनस है, इसके ऊपर प्लस है, क्योंकि यहाँ पे बैक बॉन्डिंग बनी हुई है। जो एक्सेप्टर होता है उसको माइनस देते हैं, डोनर पे प्लस देते हैं। अब इसमें आपने एच सी एल मिलाया है, तो जैसे ही आप एच सी एल मिलाओगे तो एच सी एल का जो एच प्लस है वो नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा। तो इससे ये बन गया सी एच ओ, इसके ऊपर पॉजिटिव, क्योंकि इसका माइनस ख़त्म हो गया कार्बन का, क्योंकि उसने हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, या ऐसे कह लो कि ये इसका प्लस और इसका माइनस मिलके न्यूट्रल हो गया। तो अब ऑक्सीजन तो प्लस होल्ड नहीं करेगा, अब ऑक्सीजन ने वापस अपना इलेक्ट्रॉन खींच लिया जो उसने बैक बॉन्ड से उसको डोनेट किया हुआ था, और ऐसा होते ही कार्बन के ऊपर प्लस आ गया और ये डबल बॉन्ड ओ हो गया। तो नाउ दिस इज इलेक्ट्रोफाइल. अब कहानी है कि A L C L three क्यों लेते हैं, तो बेसिकली इसका जो सी एल माइनस फ्री हुआ है वो कोई उत्पात ना करे, इसके लिए हम इसके साथ A L C L three ले लेते हैं, लुईस एसिड। तो A L C L three क्या करेगा, इसके इलेक्ट्रॉन को अपने ऑर्बिटल में एक्सेप्ट करके A L C L four minus बना के कुछ नहीं करने देगा, इसे यूजलेस बना देगा। तो ये हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल हो गया। तो बेंजीन तो बन ही चुका था, उसमें आपने इलेक्ट्रोफाइल ऐड कर दिया H C double bond O plus, ये इलेक्ट्रोफाइल जाके इससे अटैच हो जाएगा।
E S reaction, electrophilic aromatic substitution, और इसके अटैच होते ही यहाँ पे एल्डिहाइड ग्रुप लग गया, बेंजल्डिहाइड, तो इसीलिए benzaldehyde will be the product. पूछा है कितने एस पी टू कार्बन हैं, तो इसमें सारे के सारे एस पी टू ही हैं, ठीक है, ये डबल बॉन्ड के कारण S P two, S P two, S P two, S P two, S P two और ये भी एस पी टू, तो सेवन एस पी टू कार्बन हो जाएंगे इस केस में, तो seven will be the answer. Heading for the next, water does not produce C O on reacting with carbon monoxide produce करना है। देखो ये जो होता है इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है, सिंथेसिस गैस इसे कहते हैं हम। किसी भी Hydrocarbon को या कार्बन को, ये देखो ये Hydrocarbon, ये Hydrocarbon और ये कार्बन, ये फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने के लिए, क्योंकि फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में अमोनिया बनाना होता है तो उसके लिए नाइट्रोजन और हाइड्रोजन चाहिए होता है, तो नाइट्रोजन तो एयर से मिल जाता है और हाइड्रोजन को इसी मेथड से प्रोड्यूस किया जाता है। तो इनको किसी को भी आप स्टीम से ट्रीट कर दो, वाटर से ट्रीट कर दो, तो ये बनाएगा C O plus H two. Balance हम हमारे हाथ में, मैं बैलेंस नहीं लिख रहा, सिर्फ प्रोडक्ट लिख रहा हूँ, C O plus H two. इसको भी आप ट्रीट करोगे तो ये C O plus H two बनाएगा। We have to take the suitable catalyst in all the cases. ये तो कार्बन पहले से ही ऑक्सीडाइज है, भर भर के इसमें ऑक्सीजन लगा हुआ है, अब कोई स्कोप नहीं है इसमें ऑक्सीजन लगने का, या ऐसे कह लो कि carbon is sitting in the maximum oxidation state, no further oxidation is possible. Okay, तो ये किसी भी हालत में प्रोड्यूस नहीं करेगा, ठीक है, और भी वाटर के साथ। तो यहाँ पे ये फेल हो जाएगा फोर्थ वाला, क्योंकि ये ऑलरेडी कार्बन यहाँ पे ऑक्सीडाइज फॉर्म में बैठा हुआ है, तो no further oxidation is possible, इसीलिए फोर्थ वाला आपको एच टू नहीं देगा। Now heading for the next, ये फिर से वही केस आ गया, B R two and U V light. तो सनलाइट आ गया तो ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से जाना है, इतना तो तय हो चुका है, क्योंकि इसको ब्रेक कर देगा जो बी आर बी आर है, बी आर और दो बी आर, इस पर सनलाइट आएगा और ये ब्रेक करके आपको दो बी आर फ्री रेडिकल देगा। अब हमें यही सोचना है कि फ्री रेडिकल किस पोजीशन पे सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, तो हमें दिख जाएगा बी आर इस पोजीशन पे, क्योंकि अगर यहाँ पे फ्री रेडिकल आ गया तो ये इसके साथ रेजोनेंस में चला जाएगा बेंजीन के साथ, तो यही वो पोजीशन है जहाँ पे फ्री रेडिकल बहुत ज़्यादा स्टेबल होगा। तो एक बी आर आएगा, first B R free radical यहाँ से एक एच को हटा के एच बी आर बना के निकल जाएगा, और जैसे ही एक एच को एच बी आर बना के निकलेगा वहाँ पे फ्री रेडिकल आ जाएगा, और उसके बाद जो दूसरा बी आर फ्री रेडिकल है वो जाके इसके ऊपर अटैच हो जाएगा, और इसके ऊपर अटैच होते ही हमें प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो देखते हैं मैच करा के, ये वाला प्रोडक्ट आ गया, दिस प्रोडक्ट इज मैचिंग। बेंजीन के बगल वाले कार्बन पे बी आर और इसके रिस्पेक्ट में मेटा पे सी एन लगा हुआ है, क्योंकि इसके रिस्पेक्ट में फर्स्ट पोजीशन को ऑर्थो कहेंगे, सेकंड को मेटा कहेंगे। तो यहाँ पे भी वही है, फर्स्ट सेकंड पे सी एन लगा हुआ है और बेंजीन के बगल वाले कार्बन पे बी आर, इसीलिए फोर्थ ऑप्शन। अच्छा ये फोर्थ ऑप्शन होगा, sorry fourth option. Heading for the next, ये केस आ गया, ये अभी जो मैंने बताया था रेड हॉट वाला वही केस है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं N A N H two. अब मैं N A N H two का रोल आपको पहले बताता हूँ। N A N H two होता है सोडामाइड, बहुत ही strong base. N A N H two sodamide कहते हैं, स्ट्रॉन्ग बेस। अब इसका क्या रोल है ये हम समझते हैं। पहला तो स्ट्रॉन्ग बेस होने के कारण ये टर्मिनल एल्काइन से रिएक्ट करेगा, यानी अगर हाइड्रोजन ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बन से जुड़ा हुआ है तो ये इससे रिएक्ट कर जाएगा, इसीलिए ये फेमस टेस्ट होता है, टर्मिनल एल्काइन की पहचान में भी आता है। Na प्लस और ये अमोनिया रिलीज हो गया, तो ये पहला पार्ट हो गया। दूसरा और कहाँ पे यूज़ होता है, तो दूसरा इसका यूज़ है कि ये ट्रिपल बॉन्ड जनरेट करने में यूज़ होता है, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड जनरेट करना सारे बेस के बस की बात नहीं होती है। एक बार डबल डबल बॉन्ड तो अल्कोहलिक के एच पी जनरेट कर देता है, लेकिन एक बार डबल बॉन्ड जनरेट हो गया तो एक बार और एलिमिनेशन करना, एच और बी आर को हटा के ट्रिपल बॉन्ड देना, उसके लिए हमें सोडामाइड की ही हेल्प लेनी होती है। तो यहाँ पे जो सोडामाइड है N A N H two minus, ये फर्दर यहाँ पे एलिमिनेशन करा देगा, एन एच टू माइनस ये इसको, ये इसको और ये इसको भगा देगा, और इस तरीके से हमें ट्रिपल बॉन्ड मिल जाएगा। तो अभी जो केस है वो इसी कैटेगरी में फॉल कर रहा है। यहाँ पे आप अगर आप देख लोगे तो डबल बॉन्ड पहले से है, यहाँ पे H है और यहाँ पे बी आर है। तो N A N H two जब आप लोगे तो इस H को और इस बी आर को हटा के यहाँ ट्रिपल बॉन्ड जनरेट करेगा, जो कि इस कैटेगरी का पार्ट है। तो पहला तो हमें पता चल गया कि ये जो बना C S three C triple bond C H, और उसके बाद रेड हॉट कार्बन, तो रेड हॉट कार्बन अभी जो मैंने बताया था बेंजीन, इसके तीन मोल लेंगे और red hot carbon, sorry red hot iron, iron या कॉपर कुछ भी ले सकते हो, 300 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसके तीन मोल आपस में अटैच होके बेंजीन दे देंगे। और क्योंकि अगर ये सिर्फ सी ट्रिपल बॉन्ड सी होता तो बेंजीन पे ही रुक जाता, लेकिन एक सी एस थ्री लगा हुआ है, तीन मॉलिक्यूल से तीन सी एस थ्री आएंगे तो वो तीन सी एस थ्री इसके साथ अटैच हो जाएगा। ओके, तो यही हमारा प्रोडक्ट हो गया। इसको पॉलीमराइजेशन रिएक्शन कहते हैं हम लोग। तो इसीलिए फर्स्ट ये ऑप्शन है, सेकंड ये है, थर्ड ये है, तो थर्ड वाला करेक्ट हो जाएगा इस केस में। नाउ दैट्स ऑल, इतने ही थे इसमें क्वेश्चंस, तो सारे चीज़ों को मैंने डिटेल में समझाते हुए कर दिया है। Thanks for watching.